देश में शिक्षा व्यवस्था की जो हालत है वो किसी से छुपी नहीं है। चाहे प्राइमरी शिक्षा हो, चाहे इंटरमीडिएट हाई स्कूल ये शिक्षा हो, माध्यमिक शिक्षा हो, और चाहे कॉलेज स्तर की शिक्षा हो, हर स्तर पर देश की शिक्षा बहुत बुरी हालत में पहुंच गई है। जहां तक प्राइमरी और बेसिक शिक्षा की बात है तो सरकारी स्कूलों का भट्टा बिठा दिया सरकारों ने। शायद ये बहुत जानबूझकर पूरे षड्यंत्र के साथ किया गया कार्य है। और मैं समझता हूं ये इस तरह का कार्य है कि जो गरीब लोग हैं, जो दबे कुचले शोषित पीड़ित समाज के लोग हैं, उनके बच्चे पढ़ ही नहीं पाए और वो केवल मजदूर और गुलाम बनकर रह जाएं। इसीलिए शिक्षा की यह हालत है। अगर आप चले जाएं, जो सरकारी स्कूल हैं गांव में, उनमें पांचवीं क्लास में पढ़ने वाला बच्चा शहरों में पढ़ने वाले दूसरी क्लास के बच्चे के बराबर भी नहीं जानता। और शिक्षा की हालत यह कर दी गई है, हालांकि अब उसमें प्रयास किया जा रहा है, बात हो रही है, लेकिन हालत अभी तक यह है कि आठवीं क्लास तक बच्चे को फेल नहीं किया जाएगा। तो अगर बच्चे को फेल ही नहीं किया जाएगा तो पढ़ाने की क्या जरूरत है। और उसके अलावा जो शिक्षक हैं, जो रिपोर्ट हमारे यहां आ रही है, उन रिपोर्ट के हिसाब से 60% जो शिक्षक हैं वो उस योग्य ही नहीं है जो शिक्षक हो सके। और सबके बावजूद भी लाखों की संख्या में शिक्षकों की कमी है। शिक्षा की हालत यह है कि सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट भी जो गरीब बच्चे हैं, जो, अ, साधन विहीन बच्चे हैं, जो उनको पढ़ाने के लिए जो कह रही है, सुप्रीम कोर्ट भी कहती है कि जो वीकर सेक्शंस के जो बच्चे हैं प्राइवेट स्कूलों में 25% सीटें उनको दी जाएंगी। लेकिन आप आंकड़े उठा के देख लीजिए, आप जाके देख लीजिए कि जो वीकर सेक्शंस के गरीब परिवार के, शोषित पीड़ित परिवार के जो बच्चे हैं, उन्हें घुसने भी नहीं दिया जाता स्कूलों में। पढ़ाने की शिक्षा की तो बात ही अलग होगी, एडमिशन की तो बात ही अलग होगी। और पिछले 4-5 साल पहले एक बार आंदोलन चला था दिल्ली में, तो उसमें तो यहां तक एक प्राइवेट स्कूल के, अ, जो टीचर है उसने ये कहा कि हम इस जो गरीब समाज के बच्चे हैं उनको इसलिए नहीं रख सकते कि जो हमारे बच्चे पढ़ते हैं, ऊंची जाति के जो बच्चे पढ़ते हैं, उनमें हीन भावना आ जाएगी, तो उनके साथ में हम उन्हें नहीं पढ़ा सकते। तो जहां इस तरह की मानसिकता हो और सरकारी स्तर पर जो, जो सरकारी स्कूल हैं उनका भट्टा बिठाने की जो पूरी रणनीति अपना ली गई हो, वहां शिक्षा व्यवस्था पर और कौन ध्यान देगा? और शायद ये षड्यंत्र भी है जिसके लिए मैं बार बार कहता भी हूं कि शिक्षा व्यवस्था का भट्टा इसलिए बैठाया जा रहा है ताकि प्राइवेट स्कूल पनप सकें, उनका भला हो सके। आज की तारीख में शिक्षा एक धर्मार्थ का काम नहीं है, एक पुण्य का काम नहीं है, ये कमाई का सबसे बड़ा जरिया बन गया है, एक धंधा बन गया है। और इसमें ये जो प्राइवेट स्कूल हैं, प्राइवेट कॉलेज हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, आखिर किसका पैसा लगा है? नेताओं का, बड़े-बड़े उद्योगपतियों का, अधिकारियों का, बिजनेसमैनों का, इन्हीं का पैसा लगा हुआ है। और सरकार ने पूरी रणनीति बना रखी है कि रिजर्वेशन का भट्टा बिठाने के लिए, गरीब शोषित पीड़ित समाज के लोगों को मौका देने के लिए, उन्हें पढ़ाने से अपने आप को अलग करने के लिए शिक्षा को इतना महंगा कर दिया जाए, प्राइवेट हाथों में पूरी तरह से दे दिया जाए ताकि वो पढ़ ही ना सकें और उनके बराबर आ ही ना सकें और जो पुरानी स्थिति में वो रहे हैं उसी स्थिति में उन्हें पहुंचा दिया जाए। अगर हम देखें तो दुनिया की जो 500 मुख्य यूनिवर्सिटीज हैं, जो विश्वविद्यालय हैं, टॉप की विश्वविद्यालय हैं, उन 500 विश्वविद्यालयों में हमारे देश के किसी भी विश्वविद्यालय का नाम नहीं है। हमारे यहां शिक्षा का स्तर इस कदर गिर चुका है जिसकी हालत बयान करना संभव नहीं है। स्कूल हैं, कॉलेज हैं, गांव में तो और भी बुरी हालत में है, हरियाणा में हो, उत्तर प्रदेश में हो, मध्य प्रदेश में हो, जहां उनकी बिल्डिंग से अगर आप उसमें देखें तो पढ़ नहीं सकते। बिल्डिंग बनी है लेकिन आज की तारीख में वो घुसने के काबिल नहीं है, फर्नीचर नहीं है, सुविधाएं नहीं है, आखिर कहां से पढ़ें बच्चे? तो शिक्षा की हालत सुधारना निहायत जरूरी है, लेकिन इस देश में जो सरकारें हैं वो शिक्षा व्यवस्था पर ध्यान नहीं दे रही और जो जीडीपी का कम से कम 8 से 9 प्रतिशत जो पैसा है शिक्षा व्यवस्था में देना चाहिए, उतना पैसा नहीं दे रही और बुरी हालत में शिक्षा व्यवस्था को पहुंचा दिया गया है। और जब तक शिक्षा नहीं सुधरेगी तब तक कुछ भी यहां अच्छा होने वाला है ही नहीं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।